नमस्कार दोस्तो, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्योब चैनल योजना ओनलाइन फोर यू पर दोस्तो एक बार फिर आपके सामने एक महत पूर्ण जानकर लेकर हाजिर हो चुके हैं अगर आप भी पैंसंधारक हैं तो इस वीडियो को आप जरूर वोच करेगा क्योंकि सरकार दोरा पैंसंधारकों के लिए बड़ी खबर जारी कर दी है जो कि हम आपको दिने जा रहे हैं पैंसंधारकों के लिए नियमों में भी बतलाओ क्या गया है और पैंसंधारकों को दोस्तो पैंसंध प्राप्त करने के लिए कुछ जरूरी दस्तवेजमा करने होंगे, तभी वह पैंसन को प्राप्त कर पाएंगे, अगर पैंसन धारक ऐसा नहीं करते हैं, दस्तवेजमा नहीं करते हैं, तो उनकी पैंसन सरकार द्वारा रद कर दे जाएगी, और फिर वह पैंसन धारक पैंसन को नहीं ले पाएंगे, इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहे हैं, तो दूस्तो वीडियो को सुरू से लेकर दाश्ट तक आप चुरूर देगा, आप से हम निविदन करते हैं, कि वीडियो लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को लाइक करेगा, सेयर करेगा, आप चैनल पर पहली बार आए हैं, तो चैनल को आप चिरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों बेल करें को प्रैस करेंगे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आपको बता चाहिए कि सरकार की तरफ से पैंसंत्हरकों के लिए ताजा अपडेट जारी क्या गया है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हर एक राज्य सरकार दोरा पैंसंत्हरकों के लिए अलग-लग नियम बनाए गए हैं। और अलग-अलग इस तरफ पर ही पैंसंत्हरकार की तरफ से दे जाती हैं। दोस्तों ये बात अप सभी जानते ही होंगे कि उत्तर प्रदेश में अलग नियम हैं। किसी में कम पैंसं दी जाती है तो किसी में अधिक पैंसं सरकार दोरा दी जाती है। वहीं दोस्तों एक बार फिर से कुछ नियामों में बदलाव सरकार दुवारा क्या गया है जिसके अंतरगत पैंसन धर्गों को फिर से कुछ महत्पून दस्ता वेज जमा करने होंगे तभी वहें पैंसन को प्राप्त कर पाएंगे क्योंकि काफी ऐसे एपातर लोग हैं जो पैंसन प्राप्त कर रहे हैं वहीं पातर पैंसन धर्ग होते हुए भी कुछ लोगों तक पैंसन नहीं पहुँच पा रही है यानिके दोस्तो जो पातर पैंसन धरक हैं उन तक यह लाब नहीं पहुच पा रहा है और जो पातर व्यक्ति हैं जो पैंसन के लायक नहीं है वह भी पैंसन को ले रहे हैं तो इसी इस्तिति को देखते हुए सरकार दोरा यह एहम कदम उठाए गए हैं दोस्तों चाहे आप कि पैंसन वर्द अवस्ता हो, दिव्यांग हो या फिर विद्वा पैंसन हो, यानके तीनों पैंसनों में से कोई भी पैंसन अगर पैंसन धारक की है, तो आप इस वीडियो को देखते रहेगा दोस्तों, सभी पैंसन धारकों को यह कारिय करना अनिवारिय है, तभी सरकार पात्र वैक्तियों तक पैंसन पहुचा पाईगी आपने कौन से pension बनवाई हुई है या फिर आपके प्रिवार में कोई pension धारक है तो वह किस परकार की pension प्राप्त कर रहे हैं वह आप हमें comment box में जाकर जरूर बताएगा वहीं दोस्तों मैं आपको बदा चाहूंगा कि आपको क्या कारिया करने होंगे तो दोस्तों हाली में सरकार ने परती एक वर्दवस्ता पैंसंद धारकों को KYC करना अनिवारिय कर दिया है यदि आप भी pension धारक हैं या फिर आपके परिवार में pension धारक हैं और आप तक KYC नहीं करा है तो आप KYC जरूर कराईएगा या फिर दोस्तो किसी अन्या प्रकार की pension भी अगर आप लेते हैं तब भी आपको KYC करना अनिवारिया है जी हाँ दोस्तो यही कारिया है जो आपको करना है लेकिन किस प्रकार से करना है वह भी हम आपको बताएंगे दोस्तो यह कारिया आप स्वेम भी कर सकते हैं और किसी भी नजदी की जन सिवा केंदर पर जाकर भी आप करा सकते हैं लेकिन काफी ऐसे वैक्ति हैं जो स्मयम ही अपने करे को कर लेते हैं तो वह भी हम आपको बताएंगे कि आप कैसे और कहाँ पर जा कर आप अपनी पैंसन के अपर अपने पिरिवार के कोई वर्द वैक्ति है, विध्वा महिला है, दीवियंग वैक्ति है, उसकी केवाई सी करन दोस्तों आगे बात करते हैं बताया गया है कि अगर आपने अपना आधार सत्यापित नहीं करा है तो आप करा लीजेगा या फिर आपको कराना होगा यह दोस्तों आपको यह कारिय करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है इसके लिए आप स्वेम भी अपने मुबाइल फोन से लैप्टोप से केवाईसी को आसानी से दोस्तों कर सकते हैं यानिके आपको बताना चाहेंगे अगर आप स्वेम ही अपनी पैंसन की केवाईसी करना चाहते हैं तो आपके पास कुछ महत्पूंदस तवेज होने चाहिए दोस्तों काफी ऐसे पैंसन धरक हैं जिनकी पैंसन रुक्यूई है तो वह भी वह प्राप्त आसानी से कर सकते हैं चल दोस्तों आगे बात करते हैं अगर आप यह कारिये कर लेते हैं तो आपको बहुत जल्दी पैंसन मिल जाएगी दोस्तो इसमें चाहे आपकी वर्दवस्ता पैंसन हो विकलांग पैंसन हो या फिर विध्वा पैंसनों तीनों पैंसनों के अंत्रगत्त आपको KYC करना अनिवार यह है सभी वैक्तियों के लिए यह सरकार दोरा जरूरी कर दिया है अगर आप यह कारिय नहीं करते हैं तो आपकी पैंसन को रोक दे जाएगा और दोस्तो रद भी कर जाएगा इसलिए आपको सुनिचित करना है कि आप अपनी पैंसन KYC जरूर करा लें अब बात करते हैं कि आपको कैसे KYC करानी है और कैसे आपको स्विम KYC करनी है चलिए इसके बारे में भी हम आपको जानकारी देते हैं वीडियो को लाइक नहीं क्या है दोस्तो वीडियो को लाइक कर दिजिए तो दोस्तो पैंसन धारकों को KYC कराने के लिए किसी भी नजदी की जन सिवा केंद पर जाना होगा वहाँ पर अपनी KYC को कम्पलेट कर सकते हैं यनके अगर आप स्विम KYC करना नहीं जानते हैं तो आप किसी भी नजदी की जन सिवा केंद पर जाकर KYC करा सकते हैं और पुनेवे अपनी पैंसन को सुरू कर सकते हैं या फिर दोस्तो आप अपने पैंसन धारक जनके अपनी पैंसन को स्विम ही KYC करना चाते हैं तो आप वह आसाने से कर सकते हैं आपके पास mobile या फिर laptop होना चाहिए, इससे के आप स्विम करना चाहते हैं, mobile है तो mobile से भी आप कर सकते हैं, दोस्तो आसाने से आपको official website पर जाना होगा, यानिके जो पैंसन धर्गों की official website है, एकी करत्समाजिक portal, दोस्तो आपको उस पर जाना है, आपको link description box में मिल जाएगा जैसे आप वहाँ पर click करेंगे, तो दोस्तो आप सिधा official website पर पहुच जाएगे, और वहाँ से दोस्तो आप असानी से अपनी KYC को complete कर सकते हैं, अगर आपको करना नहीं आता है, तो आप comment book में जाकर हमें यह भी लिख दीजेगा, हम आपके सामने नए स्ट वीडियो लेकर हजिर होंगे, कि आप कैसे KYC को कर सकते हैं, live process आपको बताएंगे, लेकिन ध्यान रहे कि KYC करने के लिए आपके पास अधार कार्ड होना अनिवारिया है, साथ ही अधार कार्ड से pension धरक का personal mobile नमबर भी लिंक होना चाहिए, क्योंकि जब आप KYC करते हैं, तो जो भी आधार कार्ड से आपका mobile नमबर लिंक होगा, उस पर one time password आएगा, या फिर आप OTP कर सकते हैं, OTP आएगा, और वह OTP दोस्तों आपको अपने form में fill up करना होता है, तभी आपकी KYC complete हो पाएगी, और आपकी आगे जो pension है, वह भी शुरू हो पाएगी, दोस्तों मैं आपको बदा चाहूंगा कि काफी ऐसे pension धारक हैं, जिनकी pension सरकार दोरा रोकी गई है, अगर आप भी उन pension धारकों में से हैं, तो हमें comment box में जाकर comment जरू करेगा, कि आपकी pension कितनी रोकी हो है, अगर आप EKYC को complete कर लेते हैं, तो दोस्तों आपकी जितनी भी pension रोकी हुई है, हो सकता है कि सरकार दोरा वह एक साथ ही transfer कर दे जाए, क्योंकि दोस्तों EKYC के जर्ये सरकार यह pension transfer करेगी, क्योंकि उससे पता चलता है कि कोन वेक्ती पातर है और कोन वेक्ती एपातर है, तो कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सेयर करेगा, आप चैनल पर आप पहली बार आए हैं, तो चैनल को आप चरूर सब्सक्राइब करेगे दोस्तों, बैल लेगन को प्रेस करेगा, ताकि आने वाला notification आप तक पहुंच सके तो दोस्तों, ये तिया आपके लिए महत्पुन जानकारी, अब मिलते हैं आपको फिर से नेस्ट, वीडियो में तब तक कि लिए सो, जैहिन, जै भारत